नमस्कार दोस्तों, सॉरी नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत कुमार पंडित आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब चैनल Internet Se Sikho में। दोस्तों CISF हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आई हुई है, जो मिनिस्ट्रियल यानी head constable CISF head constable ministerial recruitment इसकी वैकेंसी आई हुई है, जो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का है। और इसकी जो प्रारंभिक तिथि है, जो ऑनलाइन आवेदन की तिथि है, वो इक्कीस दो सॉरी इक्कीस एक दो हज़ार उन्नीस से है और बीस दो दो हज़ार उन्नीस तक इसकी लास्ट डेट है। और फीस जमा करने की जो तिथि दी गई है वो आपका बाईस दो दो हज़ार उन्नीस है। और इसमें जो फीस लगेंगे आपको एक सौ रुपये का आपका फीस है। जो जनरल ओबीसी है, किसी जो जनरल ओबीसी कैटेगरी के हैं उन्हें एक सौ रुपये लगेंगे और जो एससी एसटी या महिलाएं हैं उन्हें किसी भी प्रकार की कोई फीस नहीं लगेगी। और इसे किसी भी माध्यम से आप डाउन इसे फॉर्म को इस फीस को जमा कर सकते हैं, चाहे वो आपका डेबिट कार्ड हो या नेट बैंकिंग हो या क्रेडिट कार्ड हो या एसबीआई चलान हो, किसी भी माध्यम से आप इसे इस फीस को भुगतान कर सकते हैं। और एज लिमिटेशन देखा जाए तो आपका एज लिमिटेशन जो है बीस दो दो हज़ार उन्नीस है और मिनिमम एज अठारह वर्ष है, मैक्सिमम पच्चीस वर्ष है। और एज में जो छूट दी जाएगी वो आप नोटिफिकेशन को पढ़ करके देख लीजिए कि उसमें क्या छूटें हैं, क्या गवर्नमेंट के तरफ से जो छूट मिलती है वो क्या छूट है, वो आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर करके आप अच्छी तरह से उसे पढ़ करके आप इस फॉर्म को फिलअप कर दें। और सारा लिंक्स जो होगा मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से भी आप अपना डाउनलोड करके आप इस वैकेंसी का लाभ उठा सकते हैं। और इसमें जो कुल टोटल टोटल पोस्ट है आपका चार सौ उनतीस पोस्ट हैं। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखा जाए तो हेड कांस्टेबल के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो आपका टेन प्लस टू है। और skill test normal norms on computer के लिए जो होगा आपका स्किल टेस्ट जो होगा आपका इंग्लिश और हिंदी में वो आपको दस मिनट के लिए दिया जाएगा, जिसमें कि पैंतीस वर्ड पीएस जो होगा आपका वो इंग्लिश होगा और तीस वर्ड पीएस जो होगा आपका हिंदी होगा। इसकी स्पीड होगी आपको पैंतीस वर्ड पी एस इंग्लिश की स्पीड होगी और तीस वर्ड पी एस आपका हिंदी की स्पीड होगी। और वैकेंसी डिटेल्स पोस्ट वाइज जो है आपका, वो डायरेक्ट मेल के लिए तीन सौ अड़तीस है, डायरेक्ट फीमेल के लिए सैंतीस है और एलडीसी के लिए चौंसठ है। टोटल ग्राउंड टोटल ग्राउंड जो आपको देख, टोटल सीटें जो है आपकी चार सौ उनतीस है। और फिजिकल स्टैंडर्ड जो होगा मेल के लिए आपका एसटी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और अदर के लिए एक सौ पैंसठ है। चेस्ट जो होगा छिहत्तर से इक्यासी होगा एसटी के लिए और अदर्स के लिए होगा आपका सतहत्तर से बेरासी। फीमेल के लिए हाइट होगा आपका डेढ़ सौ एस टी के लिए और अदर के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर। और इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा आपको तीन प्रोसेस से आपको गुजरने होंगे। जो सबसे पहला होगा आपका पीएचडी डॉक्यूमेंटेशन और दूसरा होगा ओएमआर और कंप्यूटर बेस्ड रिटन रिटन टेस्ट और जो हिंदी इंग्लिश दोनों आपका एग्जामिनेशन में दिए जाएंगे, इंग्लिश और हिंदी दोनों दिए जाएंगे। आपको जिस माध्यम से आपको कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट देना होगा, आप उस इंग्लिश या हिंदी को आप टाइप करके सेलेक्ट करके आप उसे एग्ज़ाम दे सकते हैं। और तीसरा होगा आपका स्किल टेस्ट, जो टाइपिंग टेस्ट होगा आपका वो स्किल टेस्ट होगा। आप इन तीनों टेस्टों से गुजरने होंगे आपको, तभी जा कर के आपको जो होगा CISF के हैड कांस्टेबल बन सकते हैं। सो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और शेयर बटन को शेयर ज़रूर करें इसे, और शेयर इतना करें कि सभी अभ्यर्थियों के पास यह वीडियो पहुंच सके और इस वैकेंसी का वो लाभ उठा सके। सो दोस्तों अगर आ, सो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हमारा यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।